नमस्कार बच्चों, आज मैं उपस्थित हूँ एक नया पाठ लेकर। आप सब कैसे हैं? आशा है अच्छे होंगे। आज जो पाठ हम पढ़ने वाले हैं वह आपकी पाठ्य पुस्तक का पाठ नंबर छः है, भगवान के डाकिये। बच्चों, हमने पहले जो पाठ पढ़ा था, पाठ नंबर पाँच, चिट्ठियों की अनूठी दुनिया, उसमें भी हमने चिट्ठियों के बारे में, संदेशों के बारे में और उनको पहुँचाने के तरीकों के बारे में पढ़ा था। लेकिन आज का जो पाठ है ये बिल्कुल अलग है। यह एक कविता है जिसे रामधारी सिंह दिनकर जी ने लिखा है। इस कविता में कवि ने डाकिये किसे कहा है जानते हैं? बादलों को और पक्षियों को। पक्षी और बादल डाकिये हैं कवि के अनुसार, और वे एक स्थान से दूसरे स्थान पर संदेश लेकर जाते हैं। ये डाकिये क्या संदेश लेकर जाते हैं? कोई चिट्ठी, कोई पत्री या कौन सा संदेश? कवि ने इन्हें भगवान के डाकिये कहा है। भगवान किसे संदेश भेजते हैं? पूरी प्रकृति को। तो भगवान के डाकिये पक्षी और बादल एक स्थान से दूसरे स्थान, एक देश से दूसरे देश, वहाँ की खुशबू लेकर जाते हैं, प्यार भरा संदेश लेकर जाते हैं और उनके लिए कहीं कोई रोक टोक नहीं है, कोई सीमा नहीं है। उनके लिए देश की सीमाएँ नहीं हैं। उन्हें नहीं पता कि यहाँ कौन सा देश है या वहाँ कौन सा देश है। वे बस चलते जाते हैं और यहाँ का संदेश वहाँ पर पहुँचाते हैं। तो बच्चों, कवि ने कितनी सुंदर कल्पना की है। इस कविता के अंदर कवि ने प्रकृति के तत्वों का बहुत सुंदरता से वर्णन किया है। बच्चों, रामधारी सिंह दिनकर जी अपने समय के बहुत ही प्रसिद्ध लेखक व कवि रहे हैं। उन्हें अनेकों अनेक सम्मान भी मिले और लोगों का प्यार भी मिला। उन्होंने अद्भुत रचनाएँ लिखी हैं, इसी कारण उन्हें राष्ट्र कवि की उपाधि से भी सम्मानित किया गया था। आइए उनकी प्रमुख रचनाओं के बारे में जान लेते हैं। तो इनकी मुख्य कृतियां हैं कुरुक्षेत्र, उर्वशी, रश्मिरथी, हुंकार, चक्रव्यूह, परशुराम की प्रतीक्षा इत्यादि। आइए अब जानते हैं कवि ने इस कविता में क्या कहा है।
कवि कहते हैं, भगवान बादलों के द्वारा पेड़ पौधों पहाड़ों को संदेश भेजते हैं। बादल एक देश से पानी लेकर दूसरे देश में या न जाने कहाँ-कहाँ जाकर बरसते हैं। इसी तरह पेड़ पौधों की सुगंध हवा के द्वारा एक जगह से दूसरी जगह पहुँचती है। जब एक जगह के बादल दूसरी जगह जाकर बरसते हैं तो कवि के अनुसार वे एक स्थान का प्यार भरा सुखद संदेश दूसरे स्थान तक पहुंचाते हैं। कवि के अनुसार पूरी दुनिया एक है, ईश्वर ने उसे एक ही बनाया है। हम ही अलग-अलग देश बनाकर उसमें फर्क करते हैं। हम इंसानों को अपने दिल में कोई भेदभाव नहीं रखना चाहिए और मानवता एवं भाईचारे की भावना को बढ़ावा देना चाहिए। फिर कवि कहते हैं कि जैसे बादल बेरोक टोक एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाते हैं, उसी प्रकार पक्षी भी एक देश से उड़कर दूसरे देशों को जा सकते हैं। अर्थात प्रकृति के तत्व भेदभाव से परे हैं। तो आइए कविता शुरू करते हैं। भगवान के डाकिये, पक्षी और बादल, ये भगवान के डाकिये हैं जो एक महादेश से दूसरे महादेश को जाते हैं। हम तो समझ नहीं पाते हैं, मगर उनकी लाई चिट्ठियाँ पेड़ पौधे पानी और पहाड़ बांटते हैं। हम तो केवल यह आंकते हैं कि एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध भेजती है और वह सौरभ हवा में तैरते हुए पक्षियों की पांखों पर तिरता है और एक देश का भाप दूसरे देश में पानी बनकर गिरता है। तो बच्चों, आपको अच्छी लगी कविता? बहुत ही सुंदर वर्णन किया है कवि ने इसके अंदर। तो आइए एक बार फिर से कविता पढ़कर उसका अर्थ समझने की कोशिश करते हैं। पक्षी और बादल ये भगवान के डाकिये हैं जो एक महादेश से दूसरे महादेश को जाते हैं। हम तो समझ नहीं पाते हैं, मगर उनकी लाई चिट्ठियाँ पेड़ पौधे पानी और पहाड़ बांटते हैं। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि पक्षी और बादल भगवान के डाकिये हैं। डाकिया किसे कहा जाता है? संदेश लाने वाले को, जो हमारे लिए पत्र लेकर आता है और हमारे अपनों का संदेश हम तक पहुंचाता है।
लेकिन पक्षी और बादल भगवान के डाकिये हैं, जो एक देश से दूसरे देश आते जाते रहते हैं और एक देश की महक, एक देश का संदेश दूसरे देश तक पहुंचाते हैं। उनकी लाई चिट्ठियाँ हम मनुष्य तो समझ नहीं पाते हैं, मगर पेड़, पौधे, पानी और पहाड़ उन्हें बांचते हैं, अर्थात पढ़ते हैं। कवि के कहने का तात्पर्य यह है कि हमें तो पक्षी और बादल द्वारा लाए गए पत्र या संदेश समझ में नहीं आते, लेकिन इन संदेशों को पेड़ पौधे, पानी और पहाड़ खूब समझते हैं और बांचते हैं, अर्थात कहकर सुनाते हैं। अगली पंक्तियाँ देखिए। हम तो केवल यह आंकते हैं कि एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध भेजती है और वह सौरभ हवा में तैरते हुए पक्षियों की पांखों पर तिरता है और एक देश का भाप दूसरे देश में पानी बनकर गिरता है। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि हम तो केवल दूसरे देश से बहकर आती हवा को महसूस कर सकते हैं, लेकिन उसके अंदर छिपा भाव या प्रेम नहीं समझते। परंतु हवा एक देश की धरती को छूती हुई वहाँ की सुगंध, प्यार व भाईचारे का संदेश लेकर चलती है और यह संदेश हवा के साथ और पक्षियों के पंखों पर तैरकर दूसरे देश तक पहुँचता है। उसी प्रकार एक देश में दरिया बनकर बहता पानी जब भाप बन जाता है तो न जाने कहाँ-कहाँ और किन देशों में वर्षा बनकर गिरता है। प्रकृति के इन तत्वों को कोई सीमा रोक नहीं सकती, उन्हें कोई बंधन बाँध नहीं सकता। बादल जब पानी बरसाते हैं तो ऐसा लगता है कि जैसे एक देश का संदेश दूसरे देश में जाकर दे रहे हों और खुशियाँ बांट रहे हों। बादलों की तरह ही पक्षी भी एक स्थान से उड़कर दूसरे स्थान पर चले जाते हैं। उन्हें नहीं पता कि यह कौन सा देश है। हम इन बादलों और पक्षियों का संदेश समझ नहीं पाते क्योंकि इनकी भाषा हमारे जैसी नहीं होती। हम केवल एहसास कर सकते हैं, परंतु प्रकृति का यह संदेश जिसके लिए है वह तुरंत इसे समझ जाते हैं, जैसे पेड़ पौधे और पहाड़।
तो इस तरह से बादलों और पक्षियों के ज़रिए प्रभु की कृपा एक देश से, एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुँचती है। कविता के बाद आइए हम कुछ प्रश्न उत्तर कर लेते हैं। सबसे पहले करेंगे कुछ बहुविकल्पीय प्रश्न। मैं आपको प्रश्न बताऊँगी, उत्तर के लिए विकल्प दूँगी, आपने सही विकल्प चुनना है। तो आइए देखते हैं पहला प्रश्न। महादेश से क्या तात्पर्य है? कवि ने कहा महादेश, इसका क्या अर्थ है? विकल्प सुनिए, महान देश, विशाल देश या विशेष देश। कौन सा उत्तर सही है? सही उत्तर है विशाल देश। दूसरा प्रश्न, कवि ने भगवान के डाकिये किसे कहा है? उत्तर के लिए विकल्प हैं वृक्षों को, दूसरा पक्षी और बादलों को, तीसरा पक्षियों को। बताइए कौन सा उत्तर सही है? सही विकल्प है पक्षी और बादलों को। तीसरा प्रश्न देखिए, इनके संदेश पढ़ने में कौन सक्षम है? बताइए, इनके लाए संदेश कौन पढ़ सकता है? विकल्प हैं प्रकृति यानी पेड़ पौधे सरोवर सरिता पर्वत, दूसरा विकल्प सभी जीव जंतु, तीसरा विकल्प सभी लोग। कौन सा विकल्प सही है बताइए? जी हाँ, पहला विकल्प प्रकृति यानी पेड़ पौधे सरोवर सरिता पर्वत, यह सही है। अगला प्रश्न, भगवान के डाकिये संसार को क्या संदेश देना चाहते हैं? विकल्प हैं आपसी प्रेम का, विश्व बंधुत्व का या निरंतर आगे बढ़ने का। बताइए कौन सा विकल्प सही है? सही उत्तर है विश्व बंधुत्व का। अगला प्रश्न, कविता का संदेश क्या है? उत्तर के लिए विकल्प हैं लोगों को सदा आगे बढ़ते रहना चाहिए या नए साधनों को अपनाना चाहिए या विश्व में एकता लानी चाहिए। बताइए कौन सा उत्तर सही होगा? विश्व में एकता लानी चाहिए। अगला प्रश्न, बादलों की क्या विशेषता है? पहला, एक देश में बनकर दूसरे देश में गिरना। दूसरा, अधिक से अधिक बरसना। या तीसरा, कई रंगों के होते हैं। बताइए कौन सा उत्तर सही होगा?
एक देश में बनकर दूसरे देश में गिरना, यह उत्तर सही है। अगला प्रश्न देखते हैं। एक देश का सौरभ दूसरे देश में कैसे पहुँचता है? उत्तर के लिए विकल्प सुनिए। पंछियों के परों पर हवा के झोंकों द्वारा। दूसरा विकल्प, तितलियों द्वारा। तीसरा विकल्प, बादलों द्वारा। बताइए कौन सा उत्तर सही है बच्चों? पंछियों के परों पर हवा के झोंकों द्वारा। हाँ, ये उत्तर सही है। इन प्रश्नों के बाद आइए अब हम पाठ से कुछ महत्वपूर्ण बातों पर चर्चा करते हैं। बच्चों, हमने पाठ पाँच चिट्ठियों की अनूठी दुनिया में आधुनिक साधनों और चिट्ठियों की महत्ता में तुलना की थी और देखा था कि आज भी चिट्ठियों की महत्ता बनी हुई है। तो अब बताइए कि आज विश्व में कहीं भी संवाद भेजने और पाने का एक बड़ा साधन इंटरनेट है। पक्षी और बादल द्वारा लाई चिट्ठियों की तुलना हम इंटरनेट से कैसे कर सकते हैं? तो आइए तुलना करके देखते हैं। पक्षी और बादल प्रकृति के अनुसार काम करते हैं, ठीक है ना? किंतु इंटरनेट वह मनुष्य के अनुसार काम करता है। दूसरा बिंदु है, बादल का कार्य प्रकृति प्रेमी को प्रभावित करता है। जो बादल करते हैं, प्रकृति में सुंदरता बिखेरते हैं, उससे कौन प्रभावित होता है? प्रकृति प्रेमी व्यक्ति। किंतु इसके विपरीत इंटरनेट विज्ञान प्रेमी को प्रभावित करता है। अगला बिंदु है, पक्षी और बादल का कार्य धीमी गति से आराम आराम से होता है, किंतु इंटरनेट का कार्य बहुत ही तीव्र गति से होता है। अगला बिंदु है बच्चों, इंटरनेट द्वारा हम किसी के व्यक्तिगत संदेश को जान सकते हैं, परंतु पक्षी और बादल की चिट्ठियाँ हमें भगवान का संदेश देती हैं। वे बिना किसी भेदभाव के सारी दुनिया में प्रेम और एकता का संदेश फैला देते हैं। हमें भी प्रकृति से संदेश लेते हुए इंटरनेट के माध्यम से प्रेम, एकता और भाईचारे का संदेश विश्व में फैलाना चाहिए। अगला प्रश्न देखते हैं। बच्चों, हमारे जीवन में डाकिये की बहुत भूमिका है। आप इस विषय पर कुछ बताइए कि डाकिया किस प्रकार हमारे जीवन में महत्व रखता है।
हाँ जी, बताइए। कुछ बातें आप बताइए, कुछ बातें मैं आपको बताऊँगी। हम मिलजुल कर इस प्रश्न का हल करेंगे। एक बात है बच्चों, डाकिया भारतीय सामाजिक जीवन की एक आधारभूत कड़ी है। वो किस तरह से? डाकिये द्वारा डाक लाना, पत्रों का बेसब्री से इंतजार करना, डाकिये से ही पत्र पढ़वाकर उसका जवाब लिखवाना इत्यादि, ये सब चीज़ें हमारे ग्रामीण जीवन के महत्वपूर्ण पहलू हैं। हमारे जीवन में डाकिये की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण है। भले ही अब कंप्यूटर और ईमेल का ज़माना आ गया है, पर डाकिये का महत्व अभी भी उतना ही बना हुआ है जितना पहले था। डाकिया कम वेतन पाकर भी अपना काम अत्यंत परिश्रम से और लगन से संपन्न करता है। गर्मी, जाड़ा और बरसात का सामना करते हुए वह समाज की सेवा करता है। तो आइए अब अंत में एक बार फिर से कविता में आई बातें दोहरा लेते हैं। इस कविता में कवि ने कहा है कि एक देश की धरती दूसरे देश को क्या भेज रही है? जो भेज रही है उस संदेश को हम सिर्फ आंकते हैं, अर्थात उसका अंदाजा लगाते हैं। प्रकृति हवा के द्वारा, पक्षियों के द्वारा, बादलों के द्वारा संदेश भेजती है। एक देश का सौरभ यानी खुशबू कैसे एक देश से दूसरे देश पक्षियों के पंखों पर तैरता हुआ पहुँच जाता है, और उसी प्रकार पानी जब एक देश से वाष्प बनकर बादलों का रूप ले लेता है, वही बादल दूसरे देश में जाकर वर्षा करते हैं। यह तो विज्ञान के द्वारा भी हम जानते हैं कि गर्मी जब ज़्यादा बढ़ जाती है तो पानी वाष्प बनकर आसमान में चला जाता है और ऊपर तापमान कम होने के कारण बादलों में समा जाता है। और जब बादल एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो वही वाष्प वर्षा बनकर बह निकलता है और वातावरण में अपनी खुशबू छोड़ता है। कवि कहते हैं कि हम अपने देश को उसकी सीमाओं से जानते हैं। हमने अपने को देश की सीमा में बाँध कर रखा हुआ है। प्रकृति किसी सीमा को नहीं जानती, किसी बंधन में नहीं बंधी हुई। वह सब में खुशबू बांटती है, सबको अपना वरदान देती है। प्रकृति के तत्व आप देखिए, सूर्य, चंद्रमा, हवा, वर्षा, ये किसी के लिए भेदभाव नहीं करते और सब पर समान रूप से अपना प्यार बरसाते हैं।
तो इस प्रकार हमारा पाठ यहाँ पर पूर्ण होता है। आशा है आपने कविता का खूब आनंद लिया होगा। अब फिर कभी मुलाकात होगी किसी दूसरे पाठ पर। अब मैं चलती हूँ। नमस्कार।